Class three subject English lesson four message in a bottle एक बोतल में संदेश। इस अध्याय में लेखक हमें शिक्षा का महत्व बताते हैं। आन्या और अजय नाम के दो बच्चे थे। वे समुद्र के किनारे एक छोटे से गाँव में रहते थे। वे अच्छे दोस्त थे और एक दूसरे के पड़ोस में रहते थे। उनके पिता मछुआरे थे। उन दिनों गाँव में कोई स्कूल नहीं था, इसलिए बच्चों को शिक्षा नहीं मिल पाती थी। उन्होंने रेत के महल बनाए, केकड़ों का पीछा किया, समुद्र में तैरे और पूरे दिन नारियल के पेड़ों पर चढ़े। बिना किसी चिंता के उनका जीवन अद्भुत था। एक दिन वे समुद्र तट पर खेल रहे थे। वहाँ उन्हें एक बड़ी हरी बोतल मिली। बड़ी मुश्किल से बच्चों ने बोतल का ढक्कन हटाया। इसके अंदर उन्हें कागज का एक टुकड़ा मिला। यह क्या कहता है? आन्या उत्साह से चिल्लाई। मुझे नहीं पता, अजय ने जवाब दिया। इस पर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हम पढ़ नहीं सकते। बच्चे सोचने लगे कि क्या करें। गाँव का दुकानदार बूढ़ा मोहन पढ़ सकता था। वो उन्हें बता सकेगा कि इसमें क्या कहा गया है। उन्होंने उसके पास जाने का फैसला किया।
वे बोतल लेकर दुकान की ओर भागे। देखो, मोहन, बच्चे उत्साह से चिल्लाए, देखो कौन सा कागज है। समुद्र तट पर खोजा गया। बूढ़े मोहन ने बच्चों से कागज ले लिया। उसने चश्मा लगाया और पढ़ना शुरू किया। यदि आपको यह मिल जाए, बूढ़े मोहन ने पेपर से पढ़ते हुए कहा, कृपया मुझे लिखें। मैं डेविड हूँ और न्यूजीलैंड में मछली पकड़ने के एक छोटे से विला में रहता हूँ। यह मेरा पता है। बूढ़े मोहन ने कागज पर लिखे पते की ओर इशारा किया। यह लड़के का पता है, उन्होंने कहा। ये बोतल न्यूजीलैंड से आई है। ये बहुत दूर, गहरे, नीले समुद्र के ऊपर एक देश है। आपको डेविड को अवश्य लिखना चाहिए। वह भी आपके जैसा ही छोटा बच्चा होगा। उसे बताएँ कि आपको उसका संदेश मिल गया। बच्चों ने नीचे अपने पैरों की ओर देखा। वे उदास लग रहे थे। इतने उदास क्यों देख रहे हो? बूढ़े मोहन ने पूछा। हम पढ़ लिख नहीं सकते क्या? आन्या ने चुपचाप उत्तर दिया। मूर्ख हैं, तुम बिल्कुल भी मूर्ख नहीं हो, बूढ़े मोहन ने कहा। सीखते क्यों नहीं? यहाँ कोई स्कूल नहीं है, अजय ने कहा। हम कैसे सीख सकते हैं? बूढ़े मोहन ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तुम्हें सिखाऊँगा। उस दिन से हर दोपहर जब दुकान शांत होती, बच्चे बूढ़े मोहन के साथ बैठते। उसने उन्हें कागज और पेंसिलें दी और उन्हें पढ़ना लिखना सिखाया। कुछ महीने बाद आन्या और अजय ने न्यूजीलैंड में डेविड को एक पत्र लिखा। उसने उन्हें जवाब लिखा। महीने बीत गए, पहनावा बीत गया। आन्या और अजय अब भी डेविड को लिखते हैं। अब वे लगभग उतने ही बूढ़े हो गए हैं जितने बूढ़े मोहन के थे जब उसने पहली बार उन्हें बोतल में संदेश पढ़ा था।